नौँ आई रिक्वेश्री संजय सिंग धन्दबाद मानिवर आपने इस आती गंभीर विशे पे मुझे अपनी बात कहने का मौका दिया मानिवर मैं महा महिम रास्टपती जी के अभीवासन के विरोध में अपनी बात कहने के लिए खड़ा हुआ हूँ और मैं दुसियंद कुमार की चंद पंक्तियों से अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ कि हो गई है पीर परबत सी पिघलनी चाहिए हो गई है पीर परबत सी पिघलनी चाहिए इस हिमाले से कोई गंगा निकलनी चाहिए और सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी कोसिस है कि ये सूरत बदलनी चाहिए आज मुल्क में जो हालात है किसान के मानिवर आज क्या हालत कर दी गई है इस देश में पिछले 76 दिनों से किसान आंदोलन पर है उनके उपर लाटियां चलाई गई आसू गैस के गोले छोड़े गए बुड़े किसानों की आँखे फोड़ दी गई पानी की बाउचारे की गई उनको आतंक वादी कहा गया उनको गदार कहा अगया उनको खालिस्तानी कहा गया मानिवर उनको अकमानित किया गया यहां तक ही भारती जनताप पार्टी के एक विधायक ने कहा ये किसान नई आतंक वादी हैं इनको सूट कर देना चाहिए और अगर दिल्ली पुलस नहीं कर पाथी तो मैं इनको जूतों से मारूँ चूतों से मारूंगा ये भाजपा के लोग कह रहे हैं मैनिवर इस देस के अन्न दाता जो आपको अनाच पैदा करके आपका पेट भरते हैं आप उनको जूतों से मारने की बात करते हैं एक ग्यारा दोर की आप वारता कर चुके सारी की सारी वारता फेल आप कहते हैं मैं एक फोन काल की दूरी पर हूँ मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस सरकार के पास काल करने के लिए दो रुपए भी नहीं है अरे दो रुपए नहीं है तो हम लोगों से ले लो लेकिन काल कर लो किसानों को काल कर लो किसानों को उनकी पीडा चरम पर पहुंच चुकी है मानिवर 165 किसानों ने अब तक अपनी शहादत दी है आप जाएए गाजीपुर बॉर्डर पे वहाँ पे 97 साल के इलम सिंग आपको मिलेंगे उनके दो बेटे फौज में हैं रो रो के कहते हैं मुझे इस उमर में उपर उग्रवादी कहा जा रहा है नक सलोदी कहा जा रहा है उनकी पीडा है मानिवर आप जाएए टीकरी बोर्डर पे आप जाएए सिंगू बोर्डर पे पीडा के साथ वो लोग कहते हैं सहीद ए आजम भगत सिंग के बंसजों को शहीद लाला लाजपत्रार के बंसजों को जलियावाला बाग कांड में शहादत देने वालों के बंसजों को आप खालिस्तानी कह रहे है आतंकवादी कह रहे है उनको अप मानित करने का काम कर रहे है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या दुस्मनी है आपकी इन नदाताओं से चलिए सब कुछ कर लिया आपने अब तो कम से कम उनके उपर दया कीजिए और ये तीनों काला कानून वापस लेना ही पड़ेगा आपको लेना चाहिए अब आपने जुल्म की इंतहा कर दी है आप चले जाएए गाजी पूर बॉर्डर पे मानिवर कटीले तार बड़े बड़े कीले गार दी गई है बारा बारा इंच की कीले सड़कों पे गार दी गई है देखकर ऐसा लगता है कि दुस्मन देश की सेना आने वाली है ऐसी परिस्थितियां दो परिस्थितियों में जन्म लेती है मानिवर जब देश का सासक अपनी जनता से डरने लगता है तो ऐसी सीमाएं बेडियां बनवाता है या देश की जंता को सत्रू समझने लगता है तब ऐसी बेड़ियां लगवा दिए ये हो रहा है मानने में आज इनके जुर्म के कारण हिंदुस्तान के महान किसान नेता बाबा महें सिंग टिकायत के बेटे राकेस टिकायत को रोना पड़ा और ये कहना पड़ा कि भाजपा के लोग घेर कर हमें लाटियों से पीटना चायते ये आप करा रहे हैं ये आप करा रहे हैं आप डिमोक्रेसी की बात यहां पर करते हैं आप आजादी की बात यहां पर करते हैं आपने इस देश की हालत ये बना रखी है कि राजदीव सरदेसाई जैसे वरिस्ट पत्रकार के उपर आपने मुकदमे दर्ज करके पत्रकारिता को भी दबाने और उसको कुचलने का ताम किया हर तरफ जुल्म हर तरफ F.I.R हर तरफ मुकदमे जो पानी पहुचा रहा उस पे मुकदमा जो डीजल दे रहा उस पे मुकदमा जो खाने का इंतजाम कर रहा उस पे मुकदमा N.I.A लगा दो C.B.I लगा दो पुलिस लगा दो जाच लगा दो अरे वो आपके देश के नागरिक हैं आप कहते हैं किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया हम बड़े समझदार हैं आईए हमें आपको किसानी बिल समझ आएंगे मानिवर इनकी समस्था ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्था ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वापस चाहते हैं किसान आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझे है भाजपा के लोगों वो बिगडायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत कीजिए मैं आज सुन रहा था मानने वाज़े मुझे बड़ा आश्यर हुआ सारी की सारी भारती जनता पार्टी की सांसच जितने भी नेता बोल रहे थे कांगरेस पार्टी ने उननीस सो दो हजार उननीस के घोष्णा पत्र में इसको लिखा था ये बिल तो कांगरेस पास करना चाहती थी जी एस्टी की बात करो ये बिल तो कांगरेस करना चाहती थी हम इसलिए इसको कर रहे है लेकिन वो सांसच ये बताना भूल गए आधर कांगरेस ने इस निस्त के घोशनापत्र में इस बिल को सामिल किया था तो उनको तो पचपन पहने तो लागु कर दिया आपको पांच पहुचा देगे इस दैश की जंदा पांच पहुचा देगी इसलिए आगर आप कांग्रेस के सपनों को पूरा करने के लिए आए हैं तो जनता को भ्रमित मत कीजिए अपनी पार्टी का नाम बदल कर भारती जनता पार्टी से कांग्रेस पार्टी कर लीजिए कांग्रेस A हो जाए, कांग्रेस B हो जाए, जनता प्रचार करें, आप लोग समझें, आप क्या कहना चाहते हैं, जनता तै कर लेगी, मानिवर, इस बिल में क्या-क्या लिखा है, वो बातें आपको बता के, और थोड़ी बातें कहके अपनी बात खतम करूँगा, असीमित भंडारण की छूट दी गई है इन विलों में, और वो क्यों दी गई है, दो साल से, अडानी का, सो एकल जमीन का लेंड यूज चेंज करने की अप्लिकेशन, हर्याना सरकार के पास पेंडिंग थी, लेकिन सात माई को, जब पूरे देश में लागडाउन लगा था, उस समय उस लैंड यूज को चेंज करके, सो एकल जमीन पर, अडानी को भंडारण कोल्ड स्टोरेज बनाने की छूट दी गई, और पाच जून को, आडिनेंस के जरिये, असीमित भंडारण और कोल्ड स्ट तो एबिल किसाने के किसानों के लिए नहीं लागा गया है, अपने चार पूजी पती मित्रों के लिए ये सरकार ये काला कानून लेकर आई है, उन्ही को फाइदा पहुचाने के लिए काला कानून लेकर आया गया है, उन्ही के लाप पहुचाने के लिए काला कानून ये सर मानवर, 130 करोन हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानवर, ये सरकार, उन चार पुझी पती, लोगों की सरकार है जिनके लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं। ये उनके लिए बनाई गई ये मान्यवर मान्यवर इस सरकार में कहा गया दिल्ली के मुख्य मंतरी के बारे में कि एक किसानों का साथ दे रहे हैं किसानों का साथ दे रहें मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं उस्तादन के अंदर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पार्टी किसानों का साथ दे रही थी देती रहेगी और आपने हमसे नव स्टेडियम मांगा जेल बनाने के लिए केजरिवाल जी ने इंकार किया हम वहाँ पानी का इंतजाम कर रहे हैं आप पानी का इंतजाम रोक रहे हैं हम वहाँ साउचाले का इंतजाम कर रहे हैं आप वहाँ साउचाले का इंतजाम रोक रहे हैं एक माहौल बनाया गया 26 जन्वरी को लाल किले पे हमला लाल किले पे हमला साथ रूट पे किसान ट्रेक्टर रहली लेके निकला मानिवर तिरंगा रहली लेके निकला और साथ रूट पर कहीं किसान ने कोई उपद्रों नहीं किया कोई हिंसा नहीं की जो लाल किले पे लोग आ देश के ग्रिह मंत्री के साथ है भारती जन्ता पार्टी को इसका जवाग देना चाहिए कि भाजपा के निताओं ने लाल किले का अपमान क्यों किया तिरंगे का अपमान क्यों किया मैं एक कहना चाहता हूं मानिवर सबको समय मिला मुझे भी समय दिया मुझे भी समय देजिए सर दस मिनिट दिया मैं मानिवर दीव सिद्धू भाजपा का नेता वो फरार है जिसने लाल किले पे हमला किया जिसने तिरंगे का अपमान किया अपनी घिनोनी राजनीती के चक्कर में ये लोग कहां तक जा सकते हैं इसका सच है ये जो सामने आया है आप MSP देने की बात कहते हैं आप कहते हैं हम इस देश के किसान को MSP देंगे बड़ी अजीब बात है मानिवर इस देश के किसान को MSP देने के नाम पर क्या कर रहा है ये मैं उत्तर प्रदेश की खबर बता रहा हूँ दस धान के क्राय केंद्रों पर दस अधिकारियों के खिलाफ F.I.R हुई क्योंकि क्राय केंद्र में खरीद में MSP में गड़बरी की गई इसी तरीके से एक रुपए किलो गोभी भी कर रही थी तो किसान ने अपनी गोभी पे ट्रैक्टर चला दिया उत्तर प्रदेश की खबर बरेली के अंदर उत्तर प्रदेश में तीन करोण की धान खरीद हो गई काज्यों पे किसान का पता तक नहीं है तो डेरेक ओबरायन साथ जो यूपी में खरीद हुई है वो भूतों की खरीद हुई है किसान का पता नहीं नामदर्ज करके खरीद हो गई चार साल में दन्ना किसानों पे मात्र दस रुपए इन्होंने बढ़ाया है उत्तर प्रदेश के अंदर मात्र दस रुपए मानने वर तो इसलिए ना आप MSP देना चाहते हो ना किसान को उसके फसल का दाम देना चाहते हो असीमित भंडारन की छूट दे कर आपने पूजी पती मित्रों को ये सुविधा दे दी कि सस्ते में किसान से अनाज खरीदेंगे सस्ते में किसान से फल खरीदेंगे सस्ते में किसान से सबजीया खरीदेंगे उसका बड़े बड़े स्टोरेज में भंडारन करेंगे जमा खोरी करेंगे और जब बाजार में फल सबजियों की कमी हो जाएगी अनाज की कमी हो जाएगी तो महंगे गामों में जंता को बेचेंगे यानि आपने महंगाई को जमाखोरी को काला बाजारी को इस बिल के माध्धम से लीगलाइस करने का वैधता परदान करने का काम किया है इस देश में महँगाई बढ़ाने का काम किया है उसका रास्ता आपने खोला है इसलिए भी ये बिल तीनों का तीनों काला बिल वापस लिया जाना चाहिए Thank you अंत में एक बजट आपने पेस किया मैंनोर बस खतम करके अपनी बात को खतम करूँगा उन्हीं बातों को प्लीज प्लीज कंक्लूब सर बजट इन्हों ने पेस किया है तो बजट के उपर और खरीद के उपर मैं जो इनका बजट है चंद लाइनों में उसको कहके अपनी बात को खतम करूँगा कि धरा बेच देंगे, गगन बेच देंगे, धरा बेच देंगे, गगन बेच देंगे, कली बेच देंगे, चमन बेच देंगे अगर तुम ही यूँ ही सोते रहे तो ये फर्जी रास्टवादी वतन बेच देंगे धन्यबाद मने